मेरा सवाल ये है, आप लोग जो बोल रहे हो, आप लोग तो हर वक़्त islam के बारे में बोलते हो, ठीक है?
हम्म।
तो इतना research जब आप लोगों ने islam के ऊपर किया हुआ है, तो गैर मज़हब के बारे में अगर जी सब मैं बोलता हूँ कि मेरे रिलेटेड जो गैर मज़हब है, हिंदू हैं, जो सबसे करीबी होते हैं, ठीक है?
हम्म।
तो उनके मज़हब में आपको क्या कोई गलती नहीं दिखती?
हम्म।
तो क्या कभी आपने उनको एक्सपोज़ किया?
हम्म। जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे channel ExMuslim Sahil Official पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है। आप अगर मोबाइल पे है तो अपने आइकन पे क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक कर ले, जनरल सेटिंग में जाएं, थोड़ा सा नीचे आए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा, उसको चेंज कर कर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वो आप सिलेक्ट कर ले। एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा। हाँ भाई समीउल खान।
हेलो, हाँ।
जी मोमिन है सर,
सुन पा रहे हैं? हाँ, मैं हूँ।
सुन पा रहे है?
मैं हूँ।
ओके।
मैं हूँ। Yeah, that was a good one.
आपको आपको इस बात पे गर्व है कि आप मुस्लिम हैं?
हाँ, मैं जी। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे गर्व है।
ओके, नमाजें पढ़ते हैं सर?
जी, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते हैं।
आयतुल कुर्सी सुना दे।
आयतुल कुर्सी?
हाँ।
औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, ला ताखुज़ुहु सिनतु वला नौम, लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि, मन ज़ल्लज़ी यशफ़उ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम, वला युहितूना बिशैइम इल्मिही इल्ला बिमा शा वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द, वला या वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम।
अच्छा, ये पहली बार आए हैं आप क्या इससे पहले भी आए हैं? क्योंकि मुझे आपकी आवाज से लग रहा है कि आप पहले आ चुके हैं।
नहीं नहीं नहीं, मैं पहली बार आया हूँ। मैं आपका शो जो साहिल भाई है एक मुस्लिम, तो उनको मैंने जी टीवी पे देखा था।
हाँ।
उनके जो प्रोग्राम होते थे ना जी टीवी में, न्यूज़ चैनल में।
वाह रे
तो
हाँ हाँ, जी टीवी पे देखा तो आपने कोई दूसरे साहिल को देख लिया होगा भाई।
वाह!
जी टीवी पे आज तक गया ही नहीं हूं मैं।
जी टीवी मतलब वो जो
मैं समझा शायद मुझे बताए बगैर चला गया तू साहिल यार।
<laughs> जी
और
नहीं, नहीं, मुझे लगता है भाई अभी
टीवी वालों मेरा इंटरव्यू ले लिया, मुझे पता भी नहीं चला।
यार लगता है इन्होंने दूसरे चैनल से तुम्हारा इंटरव्यू चोरी करके अपने चैनल पे चलाया जी वालों ने।
शायद होगा, कुछ भी पता नहीं।
ये भी हो सकता है।
अच्छा, मुझे लगता है कि भाई को अभी तक मालूम नहीं है कि आप ही साहिल हैं।
अच्छा, ये एक बात बताइए हम लोग।
इनसे ज़रा पूछ लें।
सुनिए ना सुनिए ना।
नहीं ठीक है, चलो इधर भी देखा, जगह सही जगह पे पहुंचे हो।
अरे मेरे मेरा मेरा सवाल ये है कि आप लोग जो बोल रहे हो, आप लोग तो हर वक़्त islam के बारे में बोलते हो, ठीक है?
हाँ बोलो बोलो, आप बोलो। हम्म।
तो इतना research जब आप लोगों ने islam के ऊपर किया हुआ है, तो गैर मज़हब के बारे में अगर जी सब मैं बोलता हूँ कि मेरे रिलेटेड जो गैर मज़हब है, हिंदू हैं, जो सबसे करीबी होते हैं, ठीक है?
हम्म।
तो उनके मज़हब में आपको क्या कोई गलती नहीं दिखती?
हम्म।
क्योंकि बहुत सारे लोग नॉन मुस्लिम जो हैं, हिंदूज़ हैं, वो आपसे जुड़ते हैं ना, उनको तो मज़ा आता है।
हम्म।
तो क्या कभी आपने उनको एक्सपोज़ किया?
हम्म। अच्छा, समीउल भाई, मैं आपसे रिटर्न सवाल करता हूँ। आप अगर हमारी सुन लो समीउल भाई।
हाँ जी। हुँ। जी, जी।
आपने जब हमारी स्ट्रीम देखी और देख रहे हो, कभी आपने ये सोचा है कि ये लोग इतना कुछ islam के बारे में बता रहे हैं, क्या ये सही बता रहे हैं या गलत बता रहे हैं?
हुँ। हुँ। हुँ।
कभी ये गौर किया आपने? बजाय इस बारे में गौर करने के कि भाई दूसरे का क्यों नहीं राज खोल रहा है, दूसरे में कुछ गंदगी है या नहीं, इसके बजाय आपने ये क्यों नहीं गौर किया कि हमारे बारे में जो बता रहे हैं वो वाकई में है या नहीं है?
हुँ। आपके सवाल का जवाब ये है कि islam के शुरुआती दौर में शिया सुन्नी थे ना?
हम्म। हम्म। शुरुआती दौर में शिया सुन्नी थे।
शिया सुन्नी नहीं थे ना? नहीं थे नहीं थे।
हाँ, ओके।
नहीं थे, बाद में वो बने।
हम्म हम्म।
अब दोनों ने अपने-अपने दलीलों को स्ट्रॉन्ग बनाया।
हम्म हम्म।
और ज़्यादातर जो मुस्लिम है, मैं भी उनमें ही हूँ कि हम लोगों को शुरुआती 200 साल की जो हिस्ट्री है ना करबला की और अ, अदर्स जितने सारे जो स्टोरी है वो कंप्लीट मालूम नहीं है। इसलिए सुन्नी अपना एक फ़ेथ रखते हैं और शिया अपना एक फ़ेथ रखते हैं।
आप किसको मानते हैं?
ठीक है? मैं सुन्नी हूँ।
सुन्नी है। तो यहाँ पे मो- समीउल, समीउल, अरे रुको रुको रुको, एक एक बात भाई, एक एक बात,
तो इसी तरह आप जो हाँ, आप जी।
मैं कट्टर सुन्नी हूँ, मैं कट्टर सुन्नी हूँ।
ऐसा जम जम पे नहीं लगाना।
हुँ, ये क्या था?
<laughs> अरे भाई ये कॉपीराइट नहीं भेज दे भाई। <laughs>
<chuckles> ये क्या था?
नहीं, नहीं आएगा कॉपीराइट।
ओके, अच्छा समीउल भाई, आप सुन्नी है ना, ठीक है।
हाँ।
अब यहाँ पे 95% जितनी भी हम बातें बताते हैं वो सारी सुन्नी मुस्लिम मुसलमानों के, यानी islam, सुन्नी मुसलमान नहीं, सुन्नी islam के बारे में बताते हैं।
हुँ।
तो क्या आपने रीवेरीफाई किया कि हम जो बता रहे हैं वो सही बता रहे हैं या गलत बता रहे हैं?
बिल्कुल। एक्चुअली मैं आप लोगों के ज़्यादा स्ट्रीमें नहीं देखा, इससे पहले मैंने यूट्यूब पे आप लोग के जो प्री पोस्ट वीडियो होते हैं वो देखा देखा था, ठीक है? आज मैं लाइव में जुड़ा हूँ बाय चांस, ठीक है?
हम्म, हम्म।
तो इससे पहले मैं अब मैं अ, मैंने करीब अ, उम, 10-12 ये फ़िल्में देखी।
कितनी वीडियोस देखी आपने?
Adam Seeker जो है ना, एडम्स कोई है आप बोलोगे मुझे हाँ, उनका उनका तर्क देखा है, उनका अ, द वे ऑफ वो जो बोलते हैं, जो वो रेफरेंस देते हैं, वो देखा है मैंने, ठीक है?
हुँ। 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 ओके।
कुछ-कुछ मेरे को कुछ-कुछ मेरे को इलॉजिकल लगा क्योंकि एक एक चीज़ जो होती है, आप सब माने हर इंसान का नज़रिया अलग-अलग होता है, लॉजिक के हिसाब से, ठीक है?
ठीक है, आप एक काम करिए समीउल साहब समीउल साहब सुनो, देखो आपने कहा 10-12 वीडियो देखे, आपने एडम साहब का तरीका देखा बात करने का, आपको इलॉजिकल लगा।
जी।
तो वो जो 10-12 वीडियो जो आपने देखे हैं, उसमें से जो दलीलें बताई गई है, उसमें कहाँ हमने गलत बताया है, वो डिस्कशन स्टार्ट करें, प्लीज़।
हुँ। हुँ। देखिए, वो वीडियो मैंने काफ़ी दिन पहले देखा है और करीब 6-7 महीने पहले, ठीक है? तो मैंने आपको बोला कि मैं आज बाय चांस इधर पे जुड़ा हुआ हूँ, बाय चांस, ठीक है?
6-7 महीने पहले।
तो अब मुझे लगता है आप लोग जो काम कर रहे हो, ये दो दो आपका दो दो तरीका है, ठीक है?
हुँ।
पहले आप ये कर रहे हो, ठीक है? आपके हिसाब से आप islam को गलत साबित कर रहे हो हर एक मुद्दे पर, ठीक है? हर एक मुद्दे पर आपको लो आप लोगों को लगता है कि islam गलत ही है और ये जगह हर एक जगह पे गलत हुआ है। अगर वो बा अगर वो टॉपिक हो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादियों पर कि उन्होंने इतनी सारी शादी क्यों की, ठीक है?
हुँ।
या फिर दूसरे मसाइल हैं, ठीक है? अक्सर जो मसाइल ज़्यादा छेड़े जाते हैं, उनमें अ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादियाँ होती हैं, उनकी माँ आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से शादी की उम्र की होती है, ठीक है ना?
हुँ।
तो यही टॉपिक्स पर
आप कितने साल के हैं समीउल भाई?
मेरी उम्र करीब अ, 30
हाँ?
30-30।
30 साल, आप 6 साल की बच्ची को अम्मी बोलेंगे तो अच्छा लगेगा उसको?
सुनिए मेरी बात को, अगर आपको ये नहीं, नहीं, सुनिए सुनिए मेरी बात सुनिए, लॉजिकली आप बोलेंगे तो मैं आपको लॉजिकली आंसर दूँगा ना।
नहीं, नहीं, पहले इसका जवाब दीजिए ना। हाँ, लॉजिकली आंसर दो, 9 साल की बच्ची आप 30 साल के हैं।
सही है ना? हाँ जी। आप 1 मिनट आप मेरी बात सुनिए पहले लॉजिकल आंसर सुनिए, मैं बोल रहा हूँ।
9 साल की बच्ची को आप अम्मी बोलेंगे तो अच्छा लगेगा?
सुनिए ना मेरी बात सुनिए, आप सुनिए फिर मैं बोल दूँगा, ठीक है ना? शादी की उम्र तय इंडिया में 18 साल की है लीगली, ठीक है ना?
ओके।
उसके पहले उसको लीगल नहीं माना जाता। ठीक है ना?
हुँ, हुँ।
अब आप मुझे बोलिए कि शादी की उम्र तय कौन करता है?
हुँ।
क्या गवर्नमेंट करती है या नेचर करता है? नेचर करता है ना?
तो नेचर 9 साल की 1 मिनट 1 मिनट समीउल भाई।
सुनिए ना, सुनिए मेरी बात सुनिए मेरी बात सुनिए, कंप्लीट सुनिए।
अरे भाई, एक साथ मत समीउल प्लीज़ इ इरिटेटिंग मत बनो, ठीक है?
हाँ।
एक-एक पॉइंट पे डिस्कशन करते हैं ताकि आपकी गलतफ़हमी दूर हो जाए या हम हम गलत साबित हो जाएँ, ठीक है?
हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, हाँ।
आप ये कहना चाह रहे हैं कि कोई उम्र तय नहीं करता है, नेचर तय करती है या नेचर भी नहीं करती है, इसका मतलब 9 साल की बच्ची से शादी करना सही है?
हाँ।
नौ साल की बच्ची से शादी करना ये ये उस वक़्त की हर जगह इंडिया में भी आज से 100-200 साल पहले 9 साल की लड़कियों की शादी होती थी।
55 साल के इंसान
मेरी दादी की अम्मा जो है उनकी भी शादी होती थी।
इसका एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट समीउल।
1 मिनट, सुनिए।
पहले पहले ये बताओ आप कि 9 साल की बच्ची के साथ 55 साल का इंसान शादी करे, सेक्स करे, सही मानते हैं?
हाँ। हुँ। हाँ। सेक्स नहीं किया, सुनिए मेरी बात को, आप क्या ये एविडेंस कर सकते हैं कि 9 साल की उम्र में उनके साथ सेक्स हुआ है?
अच्छा सेक्स करना सही है समीउल रुक जा, एक-एक।
शादी का मतलब शादी का मतलब आप
समीउल, क्या समीउल? रुक प्लीज़। आप ये कह रहे हैं कि सेक्स नहीं किया, इसको अभी थोड़ा-सा साइड में रखते हैं।
हुँ।
9 साल की बच्ची को 55 साल का बूढ़ा शादी करे और सेक्स करे, इसको आप सही मानते हैं या गलत मानते हैं?
हाँ। हुँ। हुँ। नो। ये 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 थिंकिंग डेवलप हुई है इस वक़्त में, इस इस ज़माने में।
अरे भाई, तू सही मानता है या गलत मानता है? 9 साल की बच्ची के साथ कोई 55 साल का बूढ़ा सेक्स करे, इसको सही मानता है या गलत मानता
अरे भाई भाई मेरी बात सुन, मैं इस वक़्त में हूँ, इस ज़माने में हूँ, इस ज़माने के तौर-तरीके में हूँ, वो ज़माना अल अलग था।
इस ज़माने में गलत मानता है?
इस ज़माने में कहीं न कहीं मुझे ऑकवर्ड लगेगा, इस ज़माने में लगेगा। हाँ, बोलता हूँ, लगेगा।
लगेगा या गलत है? समीउल, लगे
गलत नहीं गलत नहीं लगेगा, बिल्कुल गलत लगेगा लगेगा लगेगा, गलत नहीं, क्योंकि
ले कन सुन मेरी बात, समीउल रुक जा।
हाँ।
गलत लगेगा या गलत है?
हाँ। गलत लगेगा।
अरे कैसा नमूना है यार।
हाँ, मैं नमूना हूँ, तुम लोग बहुत बड़े तीस
मतलब गलत रुक रे भाई, ये देखो सारे लोग सुनो, गलत लगेगा, गलत है नहीं। यहाँ पे पूरी गेम है। अच्छा सम
कोई अगर 30 साल
समीउल समीउल।
यार मैं वापस आया मैं वापस
हाँ।
हाँ।
आया उस वक्त ज़रा मेरे पास कुछ गेस्ट आ गए थे एकदम से, नोक हो गया था।
हाँ।
आ, ये भाई मैंने सिर्फ इतना ज़रूर सुना था कि इन्होंने कुछ मेरी वीडियो सुनी और इन्हें कुछ वीडियोस पे एतराज़ है।
हाँ जी।
वो भी याद नहीं है उनको एडम साहब।
अच्छा याद नहीं है, एतराज़ है पर याद नहीं है।
नहीं, बहुत पहले देखा है। हाँ, ज़्यादा ज़्यादातर बात याद नहीं है।
वल्लाह हबीबी, वल्लाह हबीबी। सो सादा सुपारी पान है आप। ओके, तो अब मसला क्या है आपके साथ?
मसला ये है भाई साहब रुक ना भाई, मैं बता रहा हूँ, रुक थोड़ा।
मसला ये नहीं है इसमें।
ये क्या ये कह रहे हैं कि रसूलुल्लाह 9 साल की बच्ची के साथ सेक्स नहीं किया, ठीक है?
नहीं किया? ओके, परफेक्ट।
नहीं, अब वो भी ये मैंने इनको पूछा 9 साल की बच्ची के साथ 55 साल का आदमी सेक्स करे, उसको सही मानते हो या गलत मानते हो? तो इन्होंने कहा वो ज़माना, तो मैं बोला अच्छा इस ज़माने में सही मानते हो या गलत मानते हो?
हम्म।
तो ये कह रहे हैं कि 9 साल की बच्ची के साथ सेक्स करना इनको गलत लगेगा, गलत है नहीं। वही डिस्कशन चल रहा था, आप इनसे पूछिए।
ओह ओह ओह! ये तो बड़ा खतरनाक टॉपिक खुल गया यार।
हाँ जी बोलिए।
ओके, तो गलत लगेगा को एक्सप्लेन करेंगे आप?
हाँ। गलत लगेगा आपको एक्सप्लेन करूं?
हुँ।
सुनिए,
सुनाइए।
आप जो टॉपिक में बात कर रहे हैं कि पचपन साल की उम्र में नौ साल की उम्र की बच्ची से शादी करना, ठीक है?
हुँ। नहीं, सेक्स
सेक्स सेक्स पहले सेक्स
शादी
सेक्स
सेक्स।
सुनिए मेरी बात सुनिए, नॉट ना सेक्स, नॉट सेक्स, पहले शादी के मुद्दे में आइए। शादी के बाहर अगर सेक्स होता है तो वो जीना होता है, कोई भी करेगा वो तो गुनाह होगा।
शादी फिर 6 साल में हुआ था, let's talk about that then then talk then अगर शादी की बात करनी है फिर सर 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 1 सेकंड अगर शादी की बात करनी है फिर 6 साल की उम्र में शादी हुआ
पहले बात, पहले इस बात पे आइए, ठीक है ना? सुने भाई मेरी बात सुन, बिना शादी के अगर कोई कोई बालिग लड़का भी लड़कियां करती है ना तो वो जीना ही करेगी।
भाई भाई इर्रेलेवेंट अगर शादी की बात करना है तो 6 साल में हुआ था, फिर लेट्स गो टू 6 साल। जी, प्लीज़ 6 साल की बात करें, 6 साल की उम्र में शादी करने के बारे में बताएँ।
हाँ हाँ, छह साल की उम्र में शादी है, ठीक है
जब हम 9 साल तक पहुँचेंगे तो 9 साल में सेक्स हुआ था, तो 6 साल में शादी हुआ था, तो 6 साल की बात करेंगे।
भाई मेरी बात सुन ले, मैं पहले बात एक बात बता रहा हूँ, आपको क्लियर बोल रहा हूँ, दो बातें सुन लीजिए।
सुना रहा हूँ। जी।
पहली बात ये है कि मैं कोई islam के ऊपर पढ़े मुफ्ती नहीं बना हूँ, स्टूडेंट हूँ।
जी।
ये सारे सवाल मेरे भी जहन में आते हैं, ठीक है ना? अब जो मेरे को जो जवाब, हाँ सुनिए मेरी बात सुनिए, बिल्कुल ह्यूमन माइंड है ना, सामने वाला इस इस बात इस बात को बोलेगा।
आते हैं आपके ज़हन में ना? आपने कभी किसी स्कॉलर से इसका आंसर लिया? आपने कभी किसी स्कॉलर से इसका आंसर लिया?
सुनिए मेरे, हाँ सुनिए सुनिए सुनिए, इस टॉपिक पे अगर मैं कोई मेरे मदर मेरे मेरे सामने मदरसे में आया जी, मैंने कुछ इस इस मुद्दे बात हुई है, ठीक है ना?
क्या आंसर लिया बताइए?
अब जैसे कि दो चीजें होती है कि हम islam को जो मानते हैं, आपको ही पता है कि हम हम तो एक्सप्लेन नहीं मिलती है, ठीक है?
1 सेकंड मैं आपको बैक स्टेज कर रहा हूँ। यार देखिए प्रॉब्लम आपके साथ 2 चल रहे हैं इस वक़्त। आपका इंटरनेट बहुत खराब है, आपकी आवाज़ कट-कट के आ रही है। दैट्स पॉइंट नंबर 1 आपकी आवाज़ बहुत कट-कट के आ रही है। दूसरी बात, यार मुझे तमहीद से जो है ना मुझे ज़रा इरिटेशन शुरू हो जाता है क्वाइट फ्रैंकली बहुत ज़्यादा इरिटेशन शुरू हो जाता है।
सीधा मुद्दे पे बात करो।
तमहीद ना मुद्दे पे बात करें यार, हम islam को मानते हैं, ऑब्वियसली आप islam को मानते हैं। तमहीद को छोड़ें, सीधा मुद्दे पे बात करें और प्लीज़ इंटरनेट अच्छा करें, ज़रा अपने वाई-फाई के पास जाएँ। जी।
इंटरनेट सही है, पता नहीं डिस्टर्ब क्या।
अब सही है। अब आपके फिर कट रही है, आपकी आवाज़ कट रही है।
गया, डिस्कनेक्ट हो गया।
भाई चले गए। इंटरनेट बहुत खराब था उसका। यार ये जितने भी लोग आते हैं यार तमहीद इतनी क्यों बांधते हैं? मुझे समझ नहीं लगी आज तक। Why why do they actually go into a
नहीं तो भागना है ना भाई। भाई देखो मेंटालिटी देखो आप एडम साहब, ये मुसलमानों से बड़ा हिपोक्रेट, दोगला आपको दुनिया में कोई नहीं मिलेगा।
अल्हम्दुलिल्लाह।
हाँ, अब पहले सबसे पहला उसका सवाल ये था कि दूसरों के बारे में क्यों नहीं बोलते आप?
अरे तेरे को दूसरे के बारे में क्यों नहीं बोल रहे, वो ज़्यादा तकलीफ है कि जो तेरे बारे में बता रहे हैं वो सही है या गलत है, उस पे ज़्यादा चेक करना ज़्यादा ज़रूरी है।
परफेक्ट।
अब जब उसको वहां पे लेके आया गया, तो अब भागम दौड़ी यहां से वहां।
नहीं, लेकिन Sahil the problem is this, क्या दूसरों को गलत साबित करके islam सही साबित हो जाता है? अगर ऐसा है तो I am fine, फिर आप दूसरों को गलत साबित करो, I am with you.
एग्ज़ैक्टली।
लेकिन अगर दूसरों को गलत साबित करके आप islam को सही साबित नहीं कर सकते, then what's the problem on going to दूसरे ये तो दूसरे वो। दुनिया का हर आइडियोलॉजी एंड थियोलॉजी गलत भी साबित हो जाए तो भी islam वैसे का वैसा ही खड़ा है, उसके ऊपर हम फिर भी वैसे की वैसी ही बात करेंगे। तो prove every ideology wrong, perfect. Mohammad फिर भी रॉन्ग है, मोहम्मद फिर भी पेडोफाइल है, मोहम्मद फिर भी वुमनाइजर है, मोहम्मद फिर भी टेररिस्ट है।
हुँ।
और बाय the way terrorist का लफ्ज हदीसों में खुद आता है कि मोहम्मद इज अ टेररिस्ट, उसके अल्लाह ने उसको टेररिस्ट बना के इस दुनिया में भेजा। This is what's written in your own हदीसेस। तो हम इसका क्या करें?
बिल्कुल। वैसे भी भाई आकर के शुरू में ही इन्होंने इकरार कर लिया था। कहा था कि भई ठीक है islam पे आप बात करते हैं लेकिन औरों में भी तो गंदगी है, औरों में भी जो लफ़्ज़ है इन्होंने इस्तेमाल किया, तो इसका मतलब ये खुद मान रहे हैं कि islam में भी गंदगी है।
तो वो बोल देना कम से कम।
तो फिर औरों पे जो गंद हाँ, वो बोल दे कि islam में गंदगी है, हाँ, ठीक है, मैं एक्सेप्ट करता हूँ औ औरों में भी अगर आपको लगता है फिर ठीक है, जाकर के उन चैनलों पर आप बात कर लें, साबित कर दें उनको कि गंदगी वहाँ पर है।
अच्छा ये मुझे बताएं, ये मुझे बताइए सारे मुसलमान, ये जो एंटी क्रिश्चियन चैनल खुले हुए हैं और एंटी हिंदू चैनल खुले हुए हैं, ये मुसलमान कभी उन चैनल्स पे जाके क्यों नहीं बोलते कि यार आप तो एंटी क्रिश्चियन चैनल खोल के बैठे हुए हैं, एंटी islam भी साथ में चलाएं। आप एंटी हिंदू चैनल खोल के बैठे हुए हैं, एंटी islam भी साथ में चलाएं। ये वहां पे जाके बात क्यों नहीं बोलते? लाइक मेरा सिंपल सवाल इन सबसे यही होता है, जो भी बंदा कहता है ना कि आप islam के बारे में बोलते हैं, आप हिंदू के बारे में क्यों नहीं बोलते, आप क्रिश्चियनिटी के बारे में कुछ नहीं, नहीं बोलते, मेरा उनसे सिंपल क्वेश्चन यही है कि जो जितने एंटी हिंदू और एंटी क्रिश्चियन चैनल इस वक्त खुले हुए हैं, why don't you go there और उनको कहो कि यार आप एंटी islam भी चलाओ, you need to have anti islam content as well. हमें आगे क्यों बोलते हैं ये बात? ये तो, ये तो दोगलापन हुआ ना।
बिल्कुल दोगलापन है सर, इसकी कोई इंतहा नहीं।